अरे भाई आरजेडी के हों, जेडी के हों, भाजपा के हों, गलत काम करने वाले को तो सज़ा मिलेगी ना, चाहे कोई दल के हों, कोई विचारधारा के हों। अब हम बोलेंगे उत्कर्ष जी आपने झापड़ मार दिया, तो उसी पे बहस चलाते लगिएगा। आपको नहीं लग रहा ये आई है या भेजी गई है? और आज जागी है क्या? चार महीने पहले कहाँ थी ये? ये बीजेपी के लोग चार महीने पहले क्या कर रहे थे? कि मंत्री के भाई के यहाँ से मुजफ्फरपुर में जो हुआ था, एफआईआर हुआ था, शराब मिली नहीं मिली? आप ये बताइए ना, आप अपने बच्चों को चाहेंगे कि आप शराब पिलाएं? गड़बड़ करने वाला लोग तो रहता ही है, पीने वाला लोग रहता है, चोर छुपा करके पीबे ना करता है।
ये लाइनें कुछ महीने पहले nitish kumar बोलते थे, अब वही लाइनें आप बोल रहे थे।
हाँ,
जो जहरीली शराब कांड को लेकर एनएचआरसी की टीम सारण आई है, क्या कहेंगे इस पर? आज लोकसभा में भी ये मुद्दा उठा,
मेरे ख्याल से सारे ऑपोजिशन के लोगों ने वॉकआउट किया है। ये जब मुद्दा उठा तो सारे ऑपोजिशन के लोगों ने वॉकआउट किया है। थोड़ा आपको नहीं लग रहा ये आई है या भेजी गई है? क्योंकि जो भारत सरकार ने एनसीआरबी का आंकड़ा दिया कि पूरे देश में कौन से राज्यों में जहरीली शराब से मृत्यु हुई, जिसका जवाब गृह राज्य मंत्री नित्यानंद ने दिया, उसमें तो बिहार बहुत नीचे था। पहले नंबर पे तो मध्य प्रदेश था जो भाजपा शासित राज्य है। दूसरे नंबर पे कौन था? हरियाणा थी, कर्नाटका थी। हरियाणा चौथे नंबर पे, यानी पांच में से तो टॉप तीन के जो राज्य थे वो तो भाजपा शासित है। वहां गई क्या ये टीम? क्यों नहीं गई? और आज जागी है क्या? चार महीने पहले कहाँ थी ये? ये बीजेपी के लोग चार महीने पहले क्या कर रहे थे? इन लोगों ने तो ओथ भी लिया था। या तो ये खुल के बोलें कि शराबबंदी जो है खत्म होनी चाहिए।
आपकी क्या राय है?
आपको क्यों नहीं लगता ये खुल के क्यों नहीं बोल रहे हैं?
सबने जब एक सर्वसम्मति से ये कानून पास हुआ ना सर,
नहीं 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 नहीं, ये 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 तो ये तो फिर ऐसे नहीं चलेगा ना। जहां आप देखिएगा कार्रवाई तो हो रही है, कौन सी कार्रवाई नहीं की जा रही या जब्ती नहीं की जा रही? उसके बाद सब लोगों पे कार्रवाई हुई है।
बतौर नेता प्रतिपक्ष आप इसे सरकार प्रायोजित हत्याकांड तक का दर्जा दे चुके हैं।
लेकिन लेकिन
आपको नहीं लगता कि छपरा में जो कांड हुआ, चाहे वो थाने से स्पिरिट गायब होने का मामला हो या थाने के ठीक सामने के गांव में लोगों की मौत होने का मामला हो, अलग-अलग थानों में मौत होने का मामला, आपको लगता है कि ये फेलियर है?
ये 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 देखिए, आप
ये
आपको एक बात समझना पड़ेगा, कानून बनाने का हमारा मकसद क्या था? मकसद ये है कि लोग शराब का सेवन ना करें, है ना? इससे लोग सफ़र करते हैं। अब हम आप ही से पूछें कि शराब जो गरीब लोग हैं या कोई लोग हों, नशा करना चाहिए नहीं करना चाहिए? अगर महात्मा गांधी चाहते थे शराबबंदी हो तो उनका क्या गलत इंटेंशन था?
आप ये बताइए ना, आप अपने बच्चों को चाहेंगे कि आप शराब पिलाएं?
मेरा सवाल ये है तेजस्वी नहीं, बिल्कुल नहीं चाहेंगे, बिल्कुल नहीं चाहेंगे।
नहीं नहीं नहीं, आप नहीं बात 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 अरे भाई गड़बड़ करने वाला लोग तो रहता ही है ना, गड़बड़ करने वाला लोग तो रहता ही है, पीने वाला लोग रहता है, चोर छुपा करके पीबे ना करता है।
ये लाइनें कुछ महीने पहले nitish kumar बोलते थे, अब वही लाइनें आप बोल रहे हैं तेजस्वी जी।
हाँ?
बतौर नेता प्रतिपक्ष आप इसे सरकार प्रायोजित,
नहीं नहीं नहीं, आप आप एक बात बताइए, हम जब बोलते थे जब हमारे पास एविडेंस होता था, एविडेंस हम क्या लाते थे कि मंत्री के भाई के यहाँ से मुजफ्फरपुर में जो हुआ था, एफआईआर हुआ था, शराब मिली नहीं मिली? आप आप अरे, अरे एक मिनट एक मिनट, तो कार्रवाई होगी किसी के हम, अरे भाई आरजेडी के हों, जेडी के हों, भाजपा के हों, गलत काम करने वाले को तो सजा मिलेगी ना, चाहे कोई दल के हों, कोई विचारधारा के हों।
जेडीयू के नेता हैं सारण में, उन्हीं के हाथ शराब मिली है उनके घर में।
लेकिन आप हम पे कह रहे हैं, हम तो तब रेस करते थे जब कोई हमारे पास ठोस एविडेंस था। अब हम बोलेंगे उत्कर्ष जी आपने झापड़ मार दिया, तो उसी पे बहस चलाते लगिएगा।
क्या आने वाले दिनों में इस पर और थोड़ा स्ट्रिक्ट होने की ज़रूरत है तेजस्वी जी, बतौर सरकार, बतौर कानून प्रशासन, लोगों को और जागरूक करने के और उन पर और सख्ती बरतने की ज़रूरत है?
नहीं, हमको लगता है जागरूकता ज़्यादा महत्वपूर्ण है, लोगों को और जागरूक किया जाए। और हमको लगता है कि आने वाले समय में सरकार जो जो सप्लायर्स हैं, जहाँ से ये आ रहा है, उन पर ज़्यादा तेज़ी से कार्रवाई करेगी।
तो उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav जो कि फ़िलहाल अलग-अलग रैन बसेरों का दौरा कर रहे हैं, तमाम मुद्दों पर उन्होंने अपनी राय रखी।
अच्छा, इसका ये ख़त्म कर देते हैं, आपका ख़त्म हो गया।
Utkarsh Kumar Singh, unseen India, Patna.